हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे M I Redmi Note 11 Pro 4G में और Samsung Galaxy F23 4G में। देखते हैं कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो बात करते हैं डिस्प्ले से। तो भाई सैमसंग में है डिस्प्ले 6.6 इंच की, रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको T F T I P S L C display मिलती है। एम आई की है डिस्प्ले 6.67 इंच की, रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है और आपको दोनों में ही 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। और डिस्प्ले क्वालिटी में एम आई बेस्ट है क्योंकि इसमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है और पंच होल कैमरा भी मिल जाता है। सैमसंग में है वाटर ड्रॉप नोच। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो आपको सैमसंग में मिलता है स्नैपड्रैगन का seven fifty G five G का, सी पी यू है टू पॉइंट टू का हार्ट ऑक्टा कोर का, एट नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है छः सौ उन्नीस का। एम आई का है प्रोसेसर मीडियाटेक का जी नाइन्टी सिक्स का, सी पी यू है टू पॉइंट जीरो पाँच का हार्ट ऑक्टा कोर का, ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है जी सत्तावन का। प्रोसेसर क्वालिटी में सैमसंग बेस्ट है। बात कर लेते हैं बैक कैमरा की, तो आपको सैमसंग में मिलता है ट्रिपल, जो मेन कैमरा है पचास का, एम आई का है क्वाड में मेन कैमरा एक सौ आठ पिक्सल का, फिर एट का, फिर टू का और फिर टू का। बात करते हैं फ्रंट कैमरा की, तो सैमसंग का है एट का, एम आई का है सोलह का और कैमरा की क्वालिटी में एम आई बेस्ट है। बात कर लेते हैं बैटरी लाइफ की, जो कि हर स्मार्टफोन का एक मेन पार्ट होता है। तो आपको सैमसंग में मिलती है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, एम आई में आपको मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते, बैटरी सेम है दोनों में। चार्जर की बात की जाए तो आपको सैमसंग में ट्वेंटी फाइव वाट का चार्जर का सपोर्ट मिलता है, बट ये आपको मिलता है पंद्रह वाट का फास्ट चार्जर। एम आई में है सिक्सटी सेवन वाट का चार्जर। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। और भाई सैमसंग में रैम है चार जी बी और छः जी बी की, एम आई में है छः जी बी और आठ जी बी की। दोनों की मेमोरी सेम है चौंसठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी की। दोनों में ही आपको एंड्रॉइड इलेवन मिलता है। बात करते हैं प्राइस की, सैमसंग का है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, एम आई का है पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है, अगर आपको ओनली गेमिंग के लिए फ़ोन लेना है तो आप सैमसंग के साथ जा सकते हो, नहीं तो आप एम आई के साथ भी जा सकते हो।